मंगलवार को इंगिन प्रेमेर लीग में इस सीजन कमाल का खेल दिखा रही राजस्थान रॉयल्स ने तोर्नामेंट के दूसरे रॉयल्स यानि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलॉर को हरा कर मुकाबले को 29 रंज़े जीत लिया इस जीत के साथ ही राजस्थान पॉइंट स्टेबल में नंबर एक पर पहुँच गई है तो वहीं आर्सीवी की टीम नौ मैचों में पांच जीत और चार हार के साथ पांचवे नंबर पर बनी हुई है इस लो स्कोरिंग मैच में फैंस को क्रिकेट का रोमांच तो काफी फैंस को वो भी दीखना पड़ा जिसकी उमीद कोई नहीं करता दरसल मैच की पहली पारी में राजस्थान की बलेबाजी बूरी तरह से फ्लॉप हो रही थी लगातार गिरते विकिटों की वजह से रन बनानी की रफतार बहत कम धी फिर मैदान में उतरे रियान पराग जिन के बाद जब वो वापस जगाउट जाने लगे तो दोनों के बीच गहमा गहमी देखने को मिली बात इतनी बढ़ गई की दोनों टीमों के खिलाडियों को बीच बचाओ के लिए आना पड़ा था लेकिन ये लड़ाई यही खत्म नहीं हुई सबको लगा था कि बात खत्म हो गई और खिलाडी मैच के बाद जब हाथ मिलाएंगे तो दोनों में दोस्ती भी हो जाएगी लेकिन हर्शल पटेल ने तो रियान पराग से हाथ मिलाने से भी इंकार कर दिया हर्शल पटेल के आउट होते ही RCV की टीम आल आउट हो गई थी जिसके बाद हर्शल और हैजल वूड ड्रेसिंग रूम की और लोटने लगे तो राजस्तान रोयल्स की खिलाडियों ने दोनों से हाथ मिलाया हर्शल पटेल ने इस दोरान बांकी सभी खिलाडियों से तो हाथ मिलाया लेकिन रियान पराग ने जब हाथ बढ़ाया तो वो उन्हें नजर अंदास करके आगे बढ़ गए इसके बाद रियान पराग ने पीछे मुड कर देखा भी लेकिन हर्शल पटेल आगे निकल गए हर्शल की सरकत के बाद सोशल मीडिया में फैन सुने जम कर खरी खुटी सुना रहे हैं